नमस्कार दोस्तों, फंडामेंटल राइट के सेशन नंबर 9 के अंदर मैं Shubhendra Singh Chouhan आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, इसके पहले मैंने आप लोगों के साथ में डिस्कस किया है कि मूलभूत अधिकार क्या होते हैं, किस किस प्रकार के होते हैं, क्या फीचर इन लोगों के होते हैं। इसके अलावा मूलभूत अधिकार क्यों अलग से दिए गए हैं। इसके साथ में हम लोगों ने आर्टिकल 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 इनके ऊपर डिस्कस किया। आज हम लोग article 23 of the Indian constitution के ऊपर डिस्कस करेंगे, बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में SRC10 Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ, इवन इस लेक्चर की भी पीडीएफ आपको वहां पे मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप लोगों को UPSC सीएससी की तैयारी करना है, जहां पे आप लोगों को कंप्लीट प्रिपरेशन करना है प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू के लिए, जहां पर आपको चाहिए कि सारे सब्जेक्ट जो है मेरे कवर हो, तो आप लोग उड़ान बैच के अंदर जुड़ सकते हो, जहां पर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू के सारे सब्जेक्ट जो है वो कवर कराए जाएंगे इंडिया के टॉप एजुकेटर के द्वारा। मैं, Mahipal sir, Nidhi ma'am, Kinjal sir, Anirudh sir, वो टीचर आप लोगों को पढ़ाएंगे जिन्होंने ये टॉपर जो है वो इस देश को दिए हैं। ठीक है, तो आप लोग भी हम लोगों के साथ में जुड़ सकते हो उड़ान बैच के अंदर। उड़ान बैच के अंदर आप लोगों को बेनिफिट क्या होगा, तो इसके अंदर आपको 900 प्लस लाइव क्लासेस मिलेंगे। आप क्लासेस के अंदर डाउट वगैरह भी पूछ पाओगे। इसके अलावा 10 मेंस की टेस्ट सीरीज, 40 प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज, साथ में लाइव में आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कराई जाएगी, कंप्रहेंसिव कवरेज दिया जाएगा, साथ में वन ऑन वन मेंस के लिए मेंटरशिप दी जाएगी। टॉपर्स के द्वारा भी आप लोगों की क्लासेस होंगी और वेल प्लान शेड्यूल होगा। साथ में आप लोगों को हमारे द्वारा मेंटरशिप मिलेगी और एक सॉफ्ट कॉपी के अंदर स्टडी मटेरियल मिलेगा, यानी कि इसको खरीदने के बाद में आपको और भी कुछ एक्स्ट्रा लेने की जरूरत पड़ेगी नहीं। और अगर आप इस कोर्स को देखोगे तो इतना सब कुछ आपको सबसे किफायती रेट के अंदर पूरे देश के अंदर आज मिल रहा है। ओरिजिनली इसकी प्राइस 14,999 के अंदर की है। उसके अंदर भी आप अगर SRC10 code का यूज करोगे तो उसके बाद में आपको यही उड़ान बैच जो है वो केवल 7,999 में पड़ जाएगी। मतलब दिन के 5 रुपए में आपको इतनी सारी चीजें मिलेंगी और आपकी कंप्लीट UPSC सीएससी की तैयारी हो पाएगी। साथ में अगर आप लोग हिंदी मीडियम के हो, देखो उड़ान बैच में इंग्लिश में नहीं पढ़ाया जाएगा, इंग्लिश में पढ़ाया जाएगा। जिस भाषा में मैं पढ़ा रहा हूं उसी भाषा में, पर पीछे कंटेंट जो है वो इंग्लिश में मिलेगा। बोथ बैच के अंदर पीछे कंटेंट भी इस तरीके से आपको हिंदी के अंदर मिलने वाला है। बाकी सारे बेनिफिट सेम है। इसके अंदर अगर आप लोग हिंदी मीडियम के बच्चे हो तो जुड़ सकते हो। 15 जुलाई से कोर्स जो है वो शुरू होने वाला है। नीचे लिंक मैंने पिन करा दी है। SRC10 code का यूज करने के बाद में आप लोगों को ये केवल 7,999 के अंदर पड़ जाएगी। इसके अलावा आता है ज्योग्राफी ऑप्शनल का कोर्स। अगर आप लोगों को बोध कोर्स ले रहे हो, उड़ान कोर्स ले रहे हो, तो इसके अंदर ऑप्शनल इंक्लूडेड नहीं है, उसको छोड़ के सीसेट, एथिक्स सब कुछ कवर होगा। ऑप्शनल के लिए आपको अलग से बैचेस लेनी पड़ेगी। हमारे पास में केवल ज्योग्राफी का ऑप्शनल अवेलेबल है, क्योंकि ज्योग्राफी के टीचर ये भी हमारे पास में अवेलेबल है। अमित कुमार सर, जिनकी क्लास 1 अगस्त से शुरू होने वाली है, इसके लिए आपको अलग से 7,999 का पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप दोनों एक साथ लेते हो तो आपको 14,999 के अंदर जीएस ऑप्शनल, टेस्ट सीरीज, स्टडी मटेरियल, मेंटरशिप, ये सब कुछ मिल जाएगी, तो आप इसके अंदर बिल्कुल से जुड़ सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब समझने के प्रयास करते हैं what is article 23 of the constitution of India. याद रखना, अभी तक जिन आर्टिकल के ऊपर मैंने चर्चा करी उन आर्टिकल के अंदर थोड़ा आप समझने का प्रयास करना। तो एक है आर्टिकल 14 से 18, ये राइट टू इक्वालिटी में आ जाता है। 18 से 22 तक राइट टू फ्रीडम है। वहीं 23 एंड 24 ये Right against Exploitation के आर्टिकल है। मतलब article 23 शुरू करते ही हम लोगों ने राइट टू फ्रीडम खत्म कर दिया है और अब हम लोग Right against Exploitation के ऊपर बात करेंगे। Article 23 of the Indian constitution क्या कहता है? Article 23 of the Indian constitution कहता है कि traffic in human being and begar और other similar form of forced labour are prohibited and any contravention of this provision shall be a punishable offence according with the law. कि भारत के अंदर इंसान की ट्रैफिकिंग करना यानी तस्करी करना, इंसान को ही उठा के एक जगह से दूसरी जगह उसकी तस्करी कर देना, उसको बेच देना, या उसके शरीर के पार्ट को किसी सामान के रूप में बेच देना कि उसका हाथ बेच दिया, किडनी बेच दी, इस तरीके की चीजें करना भारत के अंदर मना है। दूसरी चीज है बेगार मना है, और तीसरी चीज है forced labour भारत के अंदर मना है। और चौथी चीज भी लिखी है कि एनी अदर फॉर्म, और भी किसी तरीके का forced labour भारत के अंदर बंद है। अब इस forced labour के अंदर ऐसे स्लेवरी डायरेक्ट लिखा नहीं है, पर forced labour के अंदर स्लेवरी भी आ जाती है। इस कारण से भारत के अंदर स्लेवरी भी प्रोहिबिटेड है। अगर कोई स्लेवरी करता भी है तो वो पनिशमेंट का अधिकारी होगा। याद रखना कि ऐसा नहीं है कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग सरकार नहीं कर सकती, इंडिविजुअल कर सकता है। यहां पर कोई भी नहीं कर सकता। यहां पे क्या लिखा है कि किसी भी रूप से बेगार, forced labour, human trafficking करना जो है वो मना है, वो एक पनिशेबल ऑफेंस है, किसी इंडिविजुअल के लिए भी, किसी सरकार के लिए भी, है ना। अब बात आती है forced labour होता क्या है और ये बेगार होता क्या है, दोनों सेम ही प्रकार के वर्क हैं। Forced labour के अंदर क्या होता है कि एक ऐसा काम जो जबरदस्ती कराया जा रहा हो, नाम से समझ में आ रहा, जबरदस्ती कराया जा रहा हो और काम कराने के बदले पैसा भी ना दिया जा रहा हो, इस तरीके का काम जो है वो forced labour कहा जाता है, जहां पर कंडीशन ऑफ वर्क जो है वो बहुत बेकार हो। जैसे बेगार एक प्रकार का forced labour है। हुआ क्या करता था पहले के समय पे कि कुछ छोटे किसान हुआ करते थे। मान लो कि शुभेंद्र है, शुभेंद्र एक छोटा किसान है, ठीक है, या मान लो कि अमरेंद्र बाहुबली है, अमरेंद्र बाहुबली है ना, एक छोटा किसान है। ये भल्लाल देव के अंदर उसके खेत पे काम करता है। मान लो अमरेंद्र बाहुबली के यहां पर किसी की डेथ हो जाती है, या फिर मान लो अमरेंद्र बाहुबली की वाइफ जो है वो बीमार पड़ जाती है। ऐसी कंडीशन में अमरेंद्र बाहुबली को अर्जेंट पैसे की जरूरत लगती है और उसको कहीं से पैसा मिलता नहीं है, तो वो क्या करता है, अपने जमींदार के पास जाता है, भल्लाल देव के पास, और भल्लाल देव अमरेंद्र बाहुबली को पैसे दे देता है, पर बदले में ब्याज बहुत ज्यादा लेता है, मतलब 40% तक का ब्याज लेता है 1 लाख रुपए के ऊपर। अमरेंद्र बाहुबली क्या ना करता, तो अमरेंद्र बाहुबली बोलता है कि अभी तो दो, देखेंगे बाद में, और अमरेंद्र बाहुबली अपनी बीवी का इलाज करा देता है। अब अमरेंद्र बाहुबली के पास में इतने पैसे तो थे नहीं कि वो भल्लाल देव को चुका पाए, तो फिर अमरेंद्र बाहुबली क्या करेगा, भल्लाल देव के खेत के ऊपर काम करना शुरू करेगा। पर भल्लाल देव जानबूझ के, यहां पर आप देखना 40% के हिसाब से 40,000 रुपए ब्याज बनता है हर महीने का, या हो सकता है हर साल का, है ना, हर महीने का मान लो अभी के लिए। तो भल्लाल देव इसको अपने खेत पे रखेगा 30,000 रुपए महीने पे। अब महीने का 30,000 रुपए कमा रहा है, वो 40,000 रुपए ब्याज ही देना है, बाकी 1 लाख देना वो अलग। तो ये हमेशा ही जिंदगी भर इस खेत पे काम करता रहेगा। अमरेंद्र बाहुबली का फिर बेटा होगा महेंद्र बाहुबली, महेंद्र बाहुबली भी फिर यहाँ पे काम करता रहेगा। फिर शुभेंद्र बाहुबली होगा, वो भी यहाँ पे काम करता रहेगा। फिर और कोई सा देवेंद्र बाहुबली आएगा, वो भी यहीं पे काम करता रहेगा। जनरेशन बाय जनरेशन लोग काम करते रहेंगे, कुछ कमा नहीं पाएंगे। और ये लोग मजबूर होंगे कि इन्हें इस खेत पे ही काम करना पड़ेगा। अगर ये कहीं और जाएंगे तो जमींदार अपने गुंडे भेज देगा, मारा पीटी करेगा कि बेटा तू वापस आ हमारे खेत पे, तूने पैसे लिए हमारे। इस प्रकार का वर्क जहां पर काम के बदले पैसा नहीं हो, जबरदस्ती काम कराया जा रहा है, इसे Forced labour कहा जाता है। पहले ये इस तरीके से बेगार हुआ करती थी, बेगार भी एक प्रकार का Forced labour थी। 1976 के अंदर बेगार जो है वो भारत के अंदर बंद कर दी गई थी और सारे बेगारी करने वाले जितने भी पीजेंट थे, जितने भी किसान थे, वो आजाद हुए थे जमींदार के अंदर में से। तो इस तरीके से किसी भी तरीके का Forced labour, चाहे वो स्लेवरी हो चाहे वो कुछ भी हो, वो भारत के अंदर प्रतिबंधित है। इवन Forced labour की डेफिनेशन केवल यहीं तक सीमित नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया बाद में Forced labour की डेफिनेशन को और बढ़ावा देती है और बढ़ा करती है।
होता यह है कि एशियन गेम्स होने वाले होते हैं और एशियन गेम्स के लिए तैयारी करनी होती है, और एशियन गेम की तैयारी करने के लिए 1986 का समय था। उस समय पर भारत सरकार भारत के अंदर अलग-अलग जगहों से लोगों को हायर करती है और एशियन गेम्स की तैयारी करने के लिए उन मजदूरों को ले जाती है, वहां पर खूब काम कराती है। उस समय पर 1986 के अंदर कुछ लोग जाते हैं सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाके केस कर देते हैं, कहते हैं कि भारत सरकार ये जो मजदूर लेके एशियन गेम्स के लिए जा रही है उन मजदूरों से Forced labour करा रही है। और सुप्रीम कोर्ट में केस होता है democratic rights versus union of India case, क्योंकि डेमोक्रेटिक राइट्स उस समय पे एक एनजीओ हुआ करती थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया कहती है कि ये जो लेबर को ले जाया गया है, क्या इन लेबर को तनख्वाह दी जा रही है? डेमोक्रेटिक राइट ग्रुप कहता है हां दी जा रही है। क्या ये लोग अपनी इच्छा से काम करने गए? डेमोक्रेटिक राइट ग्रुप ने कहा कि हां अपनी इच्छा से काम करने गए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा तो फिर Forced labour कैसे? डेमोक्रेटिक राइट ग्रुप कुछ बेहतरीन बात यहां पर लेके आता है। डेमोक्रेटिक राइट ग्रुप बताता है कि एशियन ग्रुप एशियन गेम्स के अंदर इन लेबर से काम कराते वक्त जो कंडीशन ऑफ सर्विस दी जा रही है वो बहुत ही बेकार है। मतलब कोई साफ सफाई नहीं है, कुछ खाने को ढंग से वहां पर दिया नहीं जा रहा है, वेजेस दी तो जा रही है पर वो वेजेस इतनी कम है कि वो व्यक्ति अपने आप को सस्टेन भी ना कर सके। साथ में काम बहुत कराया जा रहा है, मतलब काम बहुत ज्यादा है, वेजेस बहुत कम है। इस तरीके से Forced labour कराया जा रहा है। Then supreme court of India says that कि जी हाँ, Forced labour का मतलब ऐसा नहीं है किसी व्यक्ति से जबरदस्ती काम कराना और पैसे ना देना, बल्कि Forced labour का मतलब यह भी है कि जितना काम कराना उस वर्क के प्रपोर्शन में पैसा ना देना। Forced labour का मतलब यह भी है कि कंडीशन ऑफ सर्विस ठीक से ना देना, और सरकार का काम है कंडीशन ऑफ सर्विस ढंग से देना, और जब सरकार ही इस चीज को रोकने का प्रयास कर रही, खुद ही इस तरीके के काम कर रही है, तो we will consider it as a forced labour. तो Forced labour की डेफिनेशन को थोड़ी ब्रॉड की गई, जहां पर एक अच्छी सर्विस ऑफ कंडीशन, वर्क के साथ में जितना काम किया जा रहा है उतना पैसा मिलना वो जरूरी है। अगर वो नहीं होगा तो उसे Forced labour जो है वो कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। बट ऐसा नहीं है कि article 23 of the Indian constitution एक एब्सोल्यूट फंडामेंटल राइट है। There are certain exemption to it. जैसे मान लो एक व्यक्ति जो है वो गिरफ्तार हो गया, उसने कुछ क्राइम किया, वो गिरफ्तार हुआ, उसके बाद में कोर्ट ने उसको रिगोरस पनिशमेंट सुनाई। रिगोरस पनिशमेंट का मतलब होता है कि बहुत ही ज्यादा काम कराया जाए। दो साल की रिगोरस पनिशमेंट मतलब जेल के अंदर बंद रहेगा, पत्थर तोड़ेगा, दिन रात काम करेगा, इस तरीके से। उस रिगरस पनिशमेंट के अंदर कोई पैसा नहीं दिया जाता क्योंकि वो पनिशमेंट है। तो rigorous punishment can be an exemption to article 23 of the constitution of India. Even article 23 के अंदर ही एक एग्जेम्पशन दिया गया है जहां पर कहा गया है nothing in this article prevent the state from imposing compulsory service for public purpose and in such services shall not make any discrimination on the ground of religion, race, caste, class or any of them. राज्य forced labour नहीं कर सकता, पर राज्य कंपलसरी सर्विस करा सकता है। जैसे आपने सुना होगा कि कुछ राज्यों में पांच साल से पांच साल तक कंपलसरी मिलिट्री सर्विस देने का प्रावधान है, कुछ राज्यों में होता है। इवन वॉर के समय पे यूएस वगैरह के अंदर भी था कि पांच साल तक आपको कंपलसरी जो है वो मिलिट्री के अंदर सर्विस देना है। क्या भारत में वो किया जा सकता है? हाँ, किया जा सकता है। क्या कहा है कि राज्य जो है वो कंपलसरी रूप से सर्विस करा सकता है पब्लिक पर्पस के लिए, और जरूरी नहीं कि उसके अंदर वो पैसा दे, वो बिना पैसे के भी वो सर्विस करा सकता है। पर जब भी राज्य ये सर्विस कराए तो उस समय पर ऐसा ना करे कि केवल ये धर्म के लोग ही काम करेंगे, ये धर्म के नहीं करेंगे, या ये कास्ट के लोग ही काम करेंगे, इस कास्ट के नहीं करेंगे, या फिर ये रेस के ही काम करेंगे, ये रेस के नहीं करेंगे, वैसा नहीं किया जा सकता। मतलब रिलीजन, रेस, कास्ट, क्लास के आधार पर डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जा सकता। इसके अलावा किया जा सकता है हाँ, एज के आधार पे कि मिलिट्री सर्विस के अंदर बुजुर्ग या छोटे बच्चे को थोड़ी कर लेंगे एडमिट, है ना, कि आप जाओ बॉर्डर के ऊपर, उसके अंदर एक एज लिमिट होगी कि अट्ठारह से तीस साल की उम्र के लोग ही कंपलसरी मिलिट्री सर्विस देंगे, ठीक है। तो एज के आधार पे, दूसरे आधारों पर डिस्क्रिमिनेशन जो है वो किया जा सकता है। पर याद रखना कि जब भी स्टेट इस तरीके की कंपलसरी सर्विस कराए जिसके अंदर रिलीजन, रेस, कास्ट, क्लास के आधार पर कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो और सबको कहे कि करना ही है, तो उसके अंदर article 23 जो है वो एप्लीकेबल नहीं होता है। Then what about prostitution? Bharat के अंदर प्रोस्टिट्यूशन का क्या है? तो भारत के अंदर प्रोस्टिट्यूशन भी अगर फोर्सफुल कराया जाता है तो वो मना है, पर अगर अनफोर्सफुल है तो वो मना नहीं है। भारत के अंदर पहले suppression of immoral trafficking act था, उसे बाद में चेंज करके prevention of immoral trafficking act लाया गया था, जिसके अंदर अगर एक महिला प्रोस्टिट्यूशन करती है तो वो कर सकती है, पर वो किसी पिंप के जरिए या किसी बोथेल में या फिर कोई सॉलिसिटेशन नहीं करेगी। मतलब ऐसा नहीं करेगी कि समाज आसपास पूरा सब परिवार बसा हुआ रेसिडेंट इलाका और वहां पर वो अपना प्रोफेशन परफॉर्म कर रही है। वहाँ पर सॉलिसिटेशन के ऊपर कुछ रेस्ट्रिक्शन है, सामाजिकता के ऊपर रेस्ट्रिक्शन जो है वो प्रिवेंशन और इमोरल ट्रैफिकिंग एक्ट के ऊपर लगाए गए हैं। हालाँकि प्रोस्टिट्यूशन अपने आप में एक इनफॉर्मल प्रोफेशन है। Recently supreme court of India ने अपने एक जजमेंट के अंदर प्रोस्टिट्यूशन को एक प्रोफेशन कंसिडर किया है, पर यह अभी भी अनऑर्गेनाइज है, ऑर्गेनाइज रूप से नहीं है। बात आती है तो क्यों इसे ऑर्गेनाइज करने की या फॉर्मलाइज करने की बात जो है वो की जाती है। देखो, prevention of immoral trafficking act के अंदर तो हम लोगों ने कह दिया कि पिंप के जरिए नहीं करना है, बोथेल में नहीं करना है, सॉलिसिटेशन में नहीं करना है, पर आज भी अगर आप देखोगे तो प्रोस्टिट्यूशन पिंप के जरिए, बोथेल के जरिए होता है। हाउएवर सॉलिसिटेशन के ऊपर रेस्ट्रिक्शन अभी भी है, पर पिंप और बोथेल के जरिए होता है। ये क्यों होता है और इसके पीछे क्या बड़े इश्यूज हैं और क्यों हम लोगों को प्रोस्टिट्यूशन को थोड़ा और ठीक करना चाहिए, थोड़ा और फॉर्मलाइज करना चाहिए, थोड़ा और ऑर्गेनाइज करना चाहिए। अगर फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव की बात करें तो फेमिनिस्ट कहते हैं कि एक महिला अपनी बॉडी को एज अ सर्विस यूज करना चाहती है, उसे करने दो, why why we are interpreting in that. तो फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव ये कहता है। दूसरा कि होता यह है कि अगर एक महिला है वो प्रोस्टिट्यूशन में काम कर रही है और आप प्रोस्टिट्यूशन को कह रहे हो कि इनफॉर्मल सेक्टर है, अब मान लो कि वो जो वुमन है उसकी फैमिली के अंदर कोई व्यक्ति बीमार हो जाता है, ऐसी कंडीशन में अर्जेंट पैसे की जरूरत लगती है। अब ऑब्वियसली महिला प्रोस्टिट्यूशन कर रही है तो बहुत पैसा नहीं है, ऐसी कंडीशन में इसको चाहिए लोन, पर बैंक लोन नहीं देगी। क्यों? क्योंकि इसका प्रोफेशन जो है वो इनफॉर्मल है। ऐसी कंडीशन में किसी व्यक्ति के पास जाएगी और एक प्रोस्टिट्यूट महिला को हर कोई लोन देता नहीं है, तो लोन देगा पिंप, और पिंप क्या कहेगा कि आप मेरे बोथेल के अंदर काम करोगे भविष्य के अंदर, तभी मैं आपको ये लोन दूँगा। महिला को अपने परिवार वाले को बचाना था, ऐसी कंडीशन में महिला हाँ कर देगी और फिर वो पिंप के साथ में बोथेल के अंदर काम करेगी। अब होगा ये कि मान लो कोई कस्टमर आता है, वुमन को हजार रुपए मिलने चाहिए, उनमें से नौ सौ रुपए पिंप ले जाएगा, सौ रुपए केवल वुमन को मिलेंगे। Exploitation होगा। इवन कई बार पिंप खुद जो है वो वुमन के साथ में सेक्सुअल असॉल्ट भी कर देते हैं, और वुमन इन सारी चीजों के लिए पुलिस के पास नहीं जा सकती, क्योंकि पुलिस और पिंप इन दोनों का आपस में मिली भगत रहती है। और कानून के अंदर क्या कहा है कि पिंप के साथ में नहीं कर सकते, बोथेल में नहीं कर सकते, तो वुमन यहाँ पर क्रिमिनल हो गई, जिसके कारण से वुमन को यहाँ पर वुमन के खिलाफ केस चल जाएगा। Even police can also do a sexual assault, और कुछ इस तरीके के सवाल पूछ के या तो भगा दिया जाएगा जो वुमन जवाब दे नहीं पाएगी। इस तरीके की चीजें जो है वो कई बार देखने को मिलती हैं, जिसके कारण से कई सारे लोग कहते हैं कि प्रोस्टिट्यूशन को फॉर्मलाइज कर देना चाहिए, लीगलाइज कर देना चाहिए। वहीं there are a large chunk of people जो कहते हैं कि नहीं, हम लोगों को फॉर्मलाइज नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर हम लोग फॉर्मलाइज करेंगे तो इसकी वजह से सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज जो है वो बढ़ेगी। बट अगर आप रियल में देखोगे तो होगा ये कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज जो है वो कम होगी। कई सारे देशों के अंदर प्रोस्टिट्यूशन को ऑर्गेनाइज किया गया है। ऑर्गेनाइज करना यानी कि गवर्नमेंट के कंट्रोल में होगा, गवर्नमेंट के कंट्रोल में होगा। ऐसी कंडीशन के अंदर दे आर सर्टिफिकेट्स, जहां पर महिला जो है वो रेगुलर मेडिकल टेस्ट कराएगी, उसके ऊपर रेस्ट्रिक्शन होगी कि आपको रेगुलर मेडिकल टेस्ट कराना है कि is there a sexually transmitted disease और नॉट, और उसके आधार पर मेडिकल सर्टिफिकेट दिया जाएगा, और वो मेडिकल सर्टिफिकेट का प्रयोग जो है वो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज को रोकने में यूज किया जाएगा। तो इवन ऑर्गेनाइज करने से, फॉर्मलाइज करने से सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज जो है वो कम हो जाएंगी। कुछ लोगों के ये भी आर्ग्यूमेंट होते हैं कि फैमिली एज एन इंस्टीट्यूशन जो है वो खराब हो जाएगा, वो खत्म हो जाएगा। हाउएवर इसके भी कई सारे काउंटर आर्ग्यूमेंट हैं, क्योंकि फैमिली का रोल केवल सेक्सुअल रोल ही नहीं होता है, फैमिली का role as a reproduction role होता है, जहां पर बच्चे को जन्म दिया जाता है। और इवन कोई भी वुमन प्रोस्टिट्यूशन को एज अ फर्स्ट प्लेस अपनी लाइफ में नहीं लेती, क्योंकि वो सोशल फिनोमिना वहां पर आ जाता है जहां पर उस प्रोफेशन के अंदर मान सम्मान नहीं है। इस कारण से फैमिली एज एन इंस्टीट्यूशन कई सारे देशों के अंदर प्रोस्टिट्यूशन लीगलाइज, फॉर्मलाइज, ऑर्गेनाइज होने के बावजूद भी रुका हुआ नहीं है, ठीक है। तो इट इज नॉट लाइक के फैमिली एज एन इंस्टीट्यूशन जो है वो टूट जाएगा। That is article 23 of constitution of India. ये सर प्रोस्टिट्यूशन के ऊपर क्यों डिस्कस किया आपने क्लास के अंदर, ये तो गलत बात है ना सर। प्रोस्टिट्यूशन के ऊपर डिस्कस इसलिए किया क्योंकि रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था, मेंस रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है, इस कारण से मैंने आपको आर्ग्यूमेंट और काउंटर आर्ग्यूमेंट इस क्लास के अंदर बताया, ठीक है। इसके अलावा क्योंकि करंट अफेयर्स की सारी चीजें मैं अपने सेशंस के अंदर इंक्लूड लेके चलता हूं, ठीक है, क्योंकि इस सेशन का उपयोग ये नहीं है कि आपकी मेंटालिटी, आपकी मानसिकता क्या है या उसे बहुत ज्यादा बदलना है ना। इस सेशन का पूरा उद्देश्य है आप लोगों को एक अच्छा सिविल सर्वेंट बनाना, जिसमें आप पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों देख के चलो, फर्स्ट थिंग। दूसरा कि आपकी उम्र इतनी हो चुकी है कि इन चीज़ों के बारे में चर्चा हो। तीसरा, इस सेशन का एक सबसे बड़ा उद्देश्य है सिविल सर्विस एग्जामिनेशन। ये कोई जनरल नॉलेज की क्लास नहीं है, ये सिविल सर्विस एग्जामिनेशन से रिलेटेड क्लास है। इस कारण से जो टॉपिक एग्जाम रिलेटेड होंगे उनका हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इसके अलावा article 24 of the constitution of India, prohibition of employment of child in factory Child below the age of 14 years shall be employed work in any factory or mine engage in any other hazardous employment. क्या कहा गया है कि बच्चे को फैक्ट्री के अंदर एम्प्लॉय करने से रोका जाए। That is article 24 of the constitution of India, यानी कि ये child labour को प्रोहिबिट करता है। शुरुआत में ये 14 ईयर की एज यहां पर नहीं लिखी गई थी, बाद में इसे ऐड किया गया था। 1986 के अंदर prohibition and regulation of child labour act आता है, जिसके अंदर child labour को प्रोहिबिट किया जाता है हजार्डस इंडस्ट्री में, यानी कि केमिकल वाली इंडस्ट्री हो इन सब में, वहां पर child labour नहीं कर सकते। मतलब 6 से 14 साल की उम्र का बच्चा, चाइल्ड क्या है, अलग अलग कानून के अंदर अलग अलग चीज को चाइल्ड कहा गया है। जैसे आईपीसी की धारा में 12 से कम उम्र का बच्चा चाइल्ड है, जैसे शादियों के मामले में 18 से कम उम्र का बच्चा चाइल्ड है, वोटिंग बिहेवियर के मामले में 18 से कम उम्र का लड़का जो है या कोई भी मैन या वुमन वो चाइल्ड है, ठीक है। तो चाइल्ड की डेफिनेशन अलग जगह पे अलग अलग है। यहाँ पर चाइल्ड की डेफिनेशन है 14 से कम उम्र का बच्चा। जब आप वर्क प्लेस की बात करोगे तो 14 से कम उम्र का बच्चा चाइल्ड कहलाता है। 14 से 18 साल की उम्र के बीच का बच्चा किशोरी कहलाता है, एडोलसेंट कहलाता है, और 18 से ऊपर का बच्चा एडल्ट कहलाता है। 1986 के अंदर प्रोहिबिट किया गया था 14 से 18 साल के बच्चों को हजार्डस इंडस्ट्री में। हजार्डस इंडस्ट्री के अलावा दूसरी इंडस्ट्री जैसे दुकान वगैरह इनके अंदर अलाउ था, पर वहां पर क्या किया गया था, काम को रेगुलेट किया गया था कि कितना घंटा काम कराओगे, कैसी वर्क कंडीशन दी जाएगी। 1986 में ये था। पर भारत के अंदर मैंने बताया कि राइट टू एजुकेशन हम लोगों ने दे दी। जब राइट टू एजुकेशन दी तो उसके अंदर हम लोगों ने कहा कि 6 से 14 साल की उम्र का बच्चा जो है वो कहाँ जाना चाहिए, शिक्षा को प्राप्त करने जाना चाहिए। जब वो शिक्षा को प्राप्त करने जाएगा तो वो कैसे वर्क करेगा 14 से कम उम्र में। ऐसी कंडीशन में 14 से कम उम्र के एम्प्लॉयमेंट को पूरी तरीके से बंद करना था, वही किया गया साहब। Child labour prohibition and regulation act of 2016 कहता है कि किसी भी तरीके से 14 से कम उम्र के बच्चे को एम्प्लॉय नहीं किया जाएगा, काम नहीं किया जाएगा, एक्सेप्ट इंटरटेनमेंट और फैमिली बिजनेस। मतलब जैसे आपने देखा होगा 8 साल के, 6 साल के, 5 साल के बच्चे आज भी रियलिटी शो के अंदर काम करते हैं, या फिर कई सारे एडवर्टाइज होते हैं कि संतूर है ना, वो देखा होगा, वो एक छोटी सी बच्ची दौड़ लगा के अपनी मम्मी के पास में आती है, है ना, या फिर जूस वगैरह वाले एडवर्टाइज देखे होंगे, कई सारे बच्चों के प्रोडक्ट वाले एडवर्टाइज देखने को मिलते हैं। जैसे हगीज है, उसके अंदर छोटे बच्चे को एम्प्लॉय किया गया, उसको पैसे भी दिए जाते हैं। तो इंटरटेनमेंट सर्विस के अंदर अलाव है। मूवी के अंदर छोटे बच्चों को काम कराया जाता है क्योंकि इंटरटेनमेंट सर्विस के अंदर yes child employment is legalise. Even family business के अंदर भी एक बच्चा काम कर सकता है, पर इन दोनों के अंदर जब भी काम करेगा वो स्कूल आवर्स में नहीं करेगा। जैसे स्कूल का समय सुबह 9 से 12 है तो उस बीच में वो काम करने नहीं जाएगा, उस बीच में वो स्कूल जाएगा। वहीं चौदह से अट्ठारह, चौदह से अट्ठारह साल की उम्र के बच्चों को कहा गया कि ये लोग हर जगह काम कर सकते हैं, बस हजार्डस इंडस्ट्री के अंदर काम नहीं कर सकते हैं। कानून के अंदर तीन प्रकार की हजार्डस इंडस्ट्री बताई गई है, वो इंपॉर्टेंट नहीं है जानना। उनके अंदर छोड़ के बाकी सारी जगहों पे चौदह से अट्ठारह साल की उम्र के बच्चे काम कर सकते हैं और अट्ठारह से ऊपर की उम्र के बच्चे कहीं भी काम कर सकते हैं। ठीक है, तो चौदह से कम उम्र के बच्चे कहीं काम नहीं कर सकते एक्सेप्ट बिजनेस और इंटरटेनमेंट सर्विस, और वहां पर भी अगर काम करते हैं तो स्कूल आवर्स में नहीं कर सकते। चौदह से अट्ठारह साल की उम्र में हजार्डस इंडस्ट्री में नहीं कर सकते और अट्ठारह से ऊपर कहां नहीं कर सकते, कहीं नहीं कर, मतलब हर जगह कर सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज हम लोगों को देखने को मिलती है। अगर कोई child labour करता है तो अभी रिसेंटली जो दो हज़ार सोलह और फिर उसके बाद में रिसेंट अमेंडमेंट हुए हैं उसके अनुसार जेल दो साल की हो सकती है, पचास हजार रुपए तक का फाइन हो सकता है, या दोनों जो है वो एक व्यक्ति को दिए जा सकते हैं। गार्डियन को पनिश नहीं किया जाता है जब तक कि गार्डियन खुद बच्चे को नहीं भेजे हो। मतलब जैसे मान लो मैं हूं और मेरा एक बच्चा है, वो बच्चा child labour करते हुए पकड़ा गया, तो जिसके यहां पकड़ा है, जिस दुकानदार के यहां पकड़ा है, उसको तो पनिशमेंट मिलेगी, पेरेंट्स को पनिशमेंट नहीं मिलेगी अनटिल एंड अनलेस पेरेंट ने खुद से परमिट ना किया हो कि जा बेटा काम, उसके अलावा हर केस में पनिशमेंट जो है वो मिलेगी। ठीक है, बट यहां पर भी एक इशू है कि छोटे बच्चे को, चौदह से अट्ठारह साल की उम्र के बच्चे को, सॉरी चौदह से कम उम्र की बच्चे को फैमिली बिजनेस के अंदर अलाउ करना, there is issue in this. सबसे पहला इशू ये होता है कि फैमिली बिजनेस क्या है, डिसाइड नहीं, क्लियर नहीं है। ऐसी कंडीशन में क्या होता है, एक बच्चा है, मान लो मेरा ही बच्चा है, वो किसी और आदमी के यहाँ काम करता है और वो आदमी पकड़ा गया कि देखो आपके यहाँ child labour काम कर रहा था, आपका बच्चा काम कर रहा था, तो मैं कह दूंगा कि इसका अंकल है, ये हमारी फैमिली के लोग हैं। What is a clearly a family, is it a blood relation, is it a kinship? क्योंकि जरूरी नहीं कि फैमिली केवल ब्लड रिलेशन हो। ठीक है, तो वो meaning of family is not clear. दूसरा कि बच्चे को कहा गया कि फैमिली बिजनेस और इंटरटेनमेंट बिजनेस के अंदर काम कर सकते हैं स्कूल के अलावा वाले समय में, बट रियली क्या बच्चे का काम, क्या बच्चे के जीवन में केवल शिक्षा ही एकमात्र चीज है या उसका बचपन भी एक चीज है? मतलब एक बच्चा पहले स्कूल जा रहा है, उसके बाद फैमिली बिजनेस और एंटरटेनमेंट सर्विस के अंदर काम कर रहा है, तो बच्चा खेलेगा कब, वो बच्चा अपना बचपन जिएगा कब, उसका चाइल्डहुड कहाँ है, जिस समय पे उसका डेवलपमेंट होना था, जिस उम्र के अंदर वो खेलना था अपने उम्र, हम अपने हम उम्र के लोगों के साथ में, अपने हम उम्र के बच्चों के साथ में, वो ब्यूटीफुल, वो सुंदर, वो बचपन कहाँ है जिसे वो अपने जीवन भर याद करेगा। तो कहीं ना कहीं हम लोग चाइल्डहुड जो है वो नष्ट कर देते हैं। इवन कई बार ऐसा होता है कि बच्चा सुबह शाम तक फैमिली बिजनेस में ही काम कर रहा है और स्कूल के अंदर फेक अटेंडेंस लगवा दी जाती है। कई बार मेल और फीमेल के बीच में डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है। जैसे क्या होता है कि जैसे एक फैमिली है जिसके अंदर एक लड़का है और एक लड़की है, तो जनरली फैमिली में क्या होता है, अपने रिसोर्सेज जो है वो जनरली मेल को सेंट्रिक कर दिए जाते हैं, मेल चाइल्ड को, फीमेल चाइल्ड की तरफ नहीं। अब आप समझना कि जैसे एक फैमिली है जो पापड़ का बिजनेस कर रही है, तो पापड़ का बिजनेस कर रही है ना, तो वो अपने बच्चे को, लड़के को स्कूल भेजेगी और जो लड़की है उसको घर पे पापड़ बेलने बिठा देगी। तो ऐसी कंडीशन में वो डिस्क्रिमिनेशन फैमिली बिजनेस के नाम पे हो जाता है। इवन फैमिली बिजनेस अभी तक जो चला आता था, कई बार वो कास्ट के आधार पर देखने को मिलता था। What this family business is, क्या वो दलितों के लिए जो झाड़ू पोछा करने का काम है, is it also a family business? तो फिर हम लोग कास्ट बेस्ड वर्क को बढ़ा रहे हैं। इवन ब्राह्मण के लिए अधिकतर ब्राह्मण आपको मतलब जितने भी मंदिरों के अंदर पुजारी हैं, दे आर ब्राह्मण्स। तो हम लोग कहीं ना कहीं कास्ट बेस्ड वर्क को प्रमोट करेंगे अगर हम लोग बचपन से ही बच्चे को फैमिली बेस्ड वर्क के अंदर प्रमोट कर देंगे, तो वो चीज़ हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना रखते, लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा तो SRC10 कमेंट करना। कल हम लोग आर्टिकल 25, 26, 27, 28 के ऊपर चर्चा करेंगे। आ, मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बोध बैच, उड़ान बैच के बारे में बता दिया है, बहुत इंपॉर्टेंट बैच है, उसको जल्दी से जाके एक बार समझ लो क्या है, मैंने सेशन की शुरुआत में ही बता दिया है। इसके अलावा आप समुद्र मंथन टेस्ट सीरीज के अंदर जुड़ सकते हो, आप इस टेस्ट को दोगे फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके अंदर एनरोल कर सकते हो, नीचे लिंक मैंने पिन की है, जिसके अंदर आपको 50 क्वेश्चन दिए जाएंगे 60 मिनट के अंदर, 9 जुलाई को सुबह 10:30 बजे। जो लोग टॉप रैंक लाएंगे उसको अमेजॉन के वाउचर मिलने वाले हैं, तो अपने आप को जल्दी से जाओ रजिस्टर करो इस समुद्र मंथन के अंदर, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं, that's all from my side. जय हिंद, जय भारत।